ताजा समाचार तमारी भाशा में विड़ावा माटे डाउनलोड करो गुज़ाती मिड़ेनी एप वाज ताजा सुरी कॉ यह वाज हुआ! झीज वाजा जुगे वाजाू जब तर कॉमिशनर पूलिस यहां पर नहीं आता है, यहां पर रेजिगनेशन नहीं रेता है, हम लोग यहां पर दीनराथ बैठे राएंगे, हम लोग नहीं हटेंगे कोई बात नहीं बन भाई, सॉल्यूशन नहीं आ रहा है, हम लोग कोमिशनर पूलिस से मीच करना है, उसके अंडर किसी से नहीं चलेगा हम लोग को उनसे जानना है, कि CBI को केस देने से बहले, जो चार दिन कोलकाता पूलिस के अंडर केस था, इतना एविदेंस टेंपरिंग कैसे हुआ, सब तो उनके अंडर ही है, और जो डेट बाड़ी था, उसके आसपास इतने लोग कैसे हुआ, तब तो वैसे ही एविदें तो ये चीज बहुत साफ है, जो जिस जिन इंसिडेंट हुआ था, उसके बाद वोला जो कारवाई था, पुलीसी कारवाई था, उसमें बहुत गलतिया थी, ये ओनरेवल सुप्रिम कोड ने भी बोलाए कि 30 साल में ऐसा क्रिमिनल प्रसिडियर कोड उन्होंने नहीं देखा है, जो क्राइम सीन है, वो कॉर्डन ओफ अच्छे से नहीं किया गया था, उसके बाद बहुत सारा एविडेंस टैंपरिंग भी हुआ है, ठीक एकदम जो सेमिनार रूम है उसके बगल में बहुत सारा चीजे वो रिकॉंस्रक्शन शुरू हो गया था, पुलीस के सामने किस को पता नहीं कौन ओडर दिया गया था, फिर उसके बाद 14 को नाइट को एक मॉब अटाक हुआ था, जिसको प्रोडेक्शन पुलीस कुछ नहीं दे पाया, पुरा म्यूट स्पेक्टेटर के तरफ रहे, और उस दिन क्या वो पुलीस कॉमिशनर खुद आया थे और बोले थ कि सोशल मीडिया में जो चारे चीज फैला जाता है, उसके बज़े से ये मॉब अटाक होता है, हाला कि हम लोग को पता है कि वो मॉब अटाक पुरा प्रीमेडिटेटेट था, तो इसी सब बज़े से ये तीन-चार पॉइंट से हम लोग को पता चला कि पुलीस is absolute failure in this part and so the commissioner और पुलीस मस्ट रिजाइन